हे हेलो फ्रेंड्स, तो आ गया मैं एक और न्यू वीडियो के साथ। तो जैसा कि आपको पता है, इस सीज़न हमने लगाई है ग्रैंड मास्टर और अभी मेरा स्कोर देख सकते हो आप लोग, मेरा अभी टू स्टार लग चुका है और करेक्ट रैंकिंग सात सौ पाँच का दिखा रहा है। अगर मैं आईडी शेयर करूंगा ना किसी को तो पक्का मैं टॉप हंड्रेड पे आ जाऊंगा एक दो दिन में ही, लेकिन मैं आईडी शेयर करने वाला हूँ नहीं। नाइट में मेरा सात आठ घंटों के लिए आईडी जो है ऑफ चला जाता है, क्योंकि मेरे को वीडियो एडिट भी करना है उतने में और मेरे को सोना भी है, तो सात आठ घंटों तक मेरा नाइट में ऑफ जाता है आईडी जो है वो। अगर मैं आईडी शेयर किया रहता तो अभी मैं टॉप हंड्रेड में रहता, लेकिन जो भी है खुद ही पुश करेंगे यार। तो फिर चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये रहा आज का पहला मैच, इसमें मेरे तीन किल हो गए थे और मेरे को छोड़कर अभी चार बंदे और बच रहे थे। मैंने स्कैनर लगाया था, उसमें दो बंदे दिख गए थे यार, तो एक बंदा तो इधर ही था, इसको मैंने डैमेज करना स्टार्ट किया, लेकिन इसको किसी और ने यूएमपी से उड़ा दिया था। मतलब कहाँ था वो पता नहीं, लेकिन यूएमपी से किसी ने उड़ा दिया था। अब मेरा स्कैनर जो है वो डिस्ट्रॉय हो गया था, तो मैंने एक और लगाने का सोचा, इतने में मेरे को राइट साइड से एक बंदा आकर मार देता। ये पानी से शायद तक आ रहा था, मतलब पानी में था, ये जोन में आने का ट्राई कर रहा था, तो इसको मैंने डैमेज कर दिया था बहुत ज़्यादा। तो मैं यहाँ पर नेड करने का सोच रहा था, लेकिन जब तक मैं कुक करके नेड करता वो बंदा इधर आ जाता, ऐसा मेरे को लग रहा था, लेकिन वो बंदा इधर आया ही नहीं, जोन में ही हिल बैटिंग कर, मतलब हिल कर रहा था। तो मैं जोन में जाना स्टार्ट कर दिया, उसके चक्कर में मैं फालतू का जोन का डैमेज खाना नहीं चाहता था। अब यहाँ पर आकर देखा तो वो बंदा जोन से, जोन के बाहर से ही आ रहा था, तो मैंने वीएसएस निकाल के उसको डैमेज करना स्टार्ट किया और वो बंदा काफ़ी आसानी से किल हो गया। उसका गलती यह था यार कि वो जोन में फंस चुका था और मैं जोन में था, तो आप कभी भी जोन में मत फंसो। मैं देखना है कैसे, मैं चाहता तो आपको किल करूँगा ना, उसी उसी पार्ट को आपको दिखा सकता था, लेकिन ऐसा मैं नहीं करता। लास्ट का जोन जो कवर करना होता है ना वो सबसे इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए मैं किल को ही नहीं दिखाता। मैं जैसे जैसे खेलता हूँ जोन कैसे कवर करता हूँ, लास्ट में स्टार्टिंग का दो जोन तो कोई भी कवर कर सकता है आसानी से, लेकिन लास्ट का जो जोन बनता है ना, एक दो जोन, उसको कवर करना मतलब बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वरना आप जोन में ही एलिमिनेट हो जाओगे या फिर कोई भी बंदा आपको आसानी से उड़ा देगा। अब यहाँ पर एक लास्ट का बंदा और बच रहा था, इसको मेरे को उड़ाना था, लेकिन इसके पास एम एट टू भी था, इसलिए मैं दो दो वाल लगाए जा रहा था। तो यहाँ पर एक नेट जो मैंने कुक करके मारा, लेकिन वो इधर ही आ, आ गया था, मतलब लेफ्ट साइड में आ गया था, तो एक और नेट मारा, इससे उसको छियासी का डैमेज लग गया था। अब उसको डैमेज लग गया था तो थोड़ा सा मैं रस करने वाला था इस पर। इस टाइम पे मेरा क्रोनो चार्ज में था, इसलिए मैं इतना ज़्यादा रस कर रहा था, वैसे तो मैं ज़्यादा रस करता हूँ नहीं। तो यहाँ पर थोड़ा सा इसको डैमेज किया और क्रोनो जला के काफ़ी आसानी से उड़ा दिया। मैं जॉयस्टिक को इसलिए हिला रहा था ताकि उसका डैमेज मेरे, वो यू एम पी चला रहा था, उसका बॉडी डैमेज बहुत ज़्यादा आता है, इसलिए मैं अपने जॉयस्टिक बटन को हिला रहा था ताकि उसका शॉट मेरे को ना लग सके करके। लेकिन फाइनली उसको मैंने उड़ा दिया और इसमें मेरे को पूरा प्लस भी मिल गया था।
पैंतीस प्लस मिले थे, अभी ज़्यादा प्लस मिल रहा है थोड़ा, तीन चार स्टार के बाद कम प्लस मिलने लगता है। अगर हम बात करें इस वाले मैच की तो इसमें मेरे पाँच किल थे और सामने मेरे को एक बंदा दिख गया था, इसको मैंने एक शॉट ही लगाया, इसमें मैं पैराफॉल चला रहा था और ये गन मेरा परमानेंट निकल गया, मतलब एकदम हंड्रेड के लक पर ही मेरा निकला यार ये वाला स्किन जो है वेपन रॉयल से। और ये भी काफ़ी अच्छा गन है पैराफॉल, मस्त गन। मेरे को तो ये एम फोर्टी से भी ज़्यादा पसंद है, मतलब एम फोर्टी मैं चलाता हूँ नहीं, लेकिन पैराफॉल कभी कभी चला लेता हूँ अगर मिलता है, दूसरा गन नहीं मिलता तो। अब यहाँ पर मेरे को छोड़कर तो चार बंदे और बच रहे थे और सभी बंदे मेरे को लग रहा था राइट साइड में ही है। तो यहाँ पर मैं होल्ड करने वाला था क्योंकि मेरा कील जो है ऑलरेडी पाँच हो गया था और मेरे को चाहिए था बुइया, और उधर काफ़ी ज़्यादा भसड़ हो रहा था। लेकिन मेरे को ध्यान में आया कि एक बंदा इधर भी आए करके, मतलब उस टाइम पे मैं जोन में कवर कर रहा था ना, तो ये बंदा मेरे को थोड़ा बहुत डैमेज किया था, तो मेरे ध्यान में था कि लेफ्ट साइड में मेरे एक और बंदा है नीचे की ओर करके, तो इसको इसका भी मतलब इस पर भी मेरा फोकस था, इसलिए मैं उस वहाँ पर राइट साइड में रश करने भी नहीं जा रहा था ताकि ये बंदा जोन में आ जाएगा तो फिर मेरे को दिक्कत देगा करके। अब यहाँ पर एक बंदा आ गया था, इसको मैंने बहुत ज़्यादा डैमेज कर दिया, लेकिन इसको एक भी हेड नहीं लगा मेरा। शायद मैंने ड्रैग तो किया यार, लेकिन एक भी हेड मेरे से नहीं लगा इसको। तो यहाँ पर ये बंदा जब मेरे को लग रहा था इसके पास स्काइलर है करके, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हील हो जा रहा था जल्दी जल्दी, क्योंकि वो वाल लगा रहा था बहुत ज़्यादा तो वो हील हो जा रहा था, लेकिन इसको किसी और नहीं, मतलब जो लास्ट का बंदा बच रहा था ना उसने उड़ा दिया। अब ये बंदा का प्रोगरी देखना, हीरोपंती देखना आप कैसे करता है। यहाँ पर वो एकदम खुले में आ जाता है, मेरे पे एम ले रहा था, लेकिन मैं भी समझदार था यार, उसको एम ज़्यादा दे नहीं रहा था, क्या पता वो सच में वन टेप मार देगा मेरे को करके। तो यहाँ पर थोड़ा थोड़ा उसको बॉडी डैमेज दो तीन चिपका दिया, तो फिर उसने वाल लगाकर हील करने लगा वो बंदा। तो मैं इतने में थोड़ा सा आगे आ गया। अब यहाँ पर देखो वो नेट किया जा रहा है किया जा रहा है, लेकिन मैं नेट जो है कुक कर रहा था। मेरा नेट जब गया ना उसके पास, एक ही नेट मैंने किया और मेरा नेट गया तो वो काफ़ी आसानी से किल हो गया। और वो बंदे इतना ज़्यादा नेट किए जा रहा था कि मैं क्या बताऊँ। तो थोड़ा दिमाग लगा कर खेलो, नेट का नेट का ऑप्शन मतलब दिया है कुक करने का, तो कुक करके किया करो ना। अब इसमें मेरे को पूरा प्लस मिलना था क्योंकि किल भी काफ़ी ज़्यादा था। इसमें मेरे को अब तीस प्लस मिले, उस मैच में मेरे को पैंतीस प्लस मिले था। क्योंकि अभी जैसे जैसे मैं आगे जाता जाऊंगा ना वैसे वैसे मेरा मतलब वो क्या बोलते हैं प्लस देने कम लग जाए, कम प्लस मिलेगा। मतलब कि अभी तो तीस प्लस मिल रहा है, थोड़े मैच के बाद और कम प्लस मिलेगा, फिर छब्बीस प्लस मिलता है मैक्सिमम। एक टाइम आता है जब छब्बीस प्लस ही मिल पाता है। अब यहाँ पर मेरे दो किल हो गए थे और मैं यहाँ पर देखो, मैं यहाँ पर उतना ज़्यादा फाइट हो रहा था फिर भी मैं जो उसको इग्नोर करके मैं जोन में जाने लगा, क्योंकि मेरे को जोन में जाना था और राइट साइड में जोन बना था। तो मैं डायरेक्ट उस सब मतलब जितना भी बंदे वहाँ पर फाइट हो रहे थे उन सबको इग्नोर मारा और जोन में जाना स्टार्ट कर दिया। तो ऐसे ही आपको सही दिमाग मतलब दिमाग लगा कर खेलना है, जैसे ही बंदों का फाइट हो ना वैसे ही आप जोन की ओर बढ़ना स्टार्ट कर दो। मतलब वहाँ पर उस टाइम पर आप पे फोकस कोई भी नहीं करेगा, उधर फाइट चल रहा होगा। तो इसलिए मैं बोलता हूँ कि जब भी फाइट होने लगे ना तो जोन की ओर बढ़ना स्टार्ट कर दो। अब यहाँ पर मेरे को एक बंदा दिखा, इसको मैंने वीएसएस का काफ़ी ज़्यादा डैमेज कर दिया था वीएसएस से। अब बंदे तो काफ़ी अभी बच रहे थे, काफ़ी तो नहीं, तीन बंदे बच रहे थे मेरे को छोड़कर। अब एक का लोकेशन इधर है, लेकिन सभी बंदे उधर हवेली के आसपास में ही थे सामने की ओर। तो यहाँ पर मैं थोड़ा और वेट करने लगा क्योंकि और बंदे अभी मरने का मैं वेट कर रहा था ताकि मेरे को बुइया लेने में आसानी हो सके करके। तभी एक बंदा राइट साइड में आ जाता है हवेली से निकल कर, तो इसको मैंने डैमेज करना चाहा और एक दो शॉट इसको लगा भी दिया। तो फिर भी मैं अपना कवर नहीं छोड़ रहा था, डायरेक्ट ओपन में जाकर फाइट नहीं ले रहा था मैं। अब एक बंदा इधर ऊपर से कूदा, इसको मतलब एक शॉट ही लगा, वो भी हेड में लगा, ये ऊपर में सर्वाइव कर रहा था। अब यहाँ पर इसको मैंने काफ़ी ज़्यादा डैमेज कर दिया था, लेकिन इसने उस जो एक और बंदा बचा था ना उसको स्काइलर मार के उड़ा दिया था। मतलब आजकल सभी के पास स्काइलर था। एक नेट यहाँ पर देखो मैंने किया, लेकिन वो कितना ज़्यादा परफेक्ट उसने वाल लगा लिया, वरना वो बंदा नेट से ही किल हो जाता। यहाँ पर एक नेट और कुक किया, लेकिन और मेरे राइट साइड में आ गया था, तो राइट साइड में मैंने अपना नेट छोड़ दिया। मेरा मोको आ गया था, लेकिन उसको डैमेज तो कितना का गया ये मेरे को नहीं पता था, लेकिन मेरे नेट से उसको डैमेज गया इतना मेरे को पता था। तो इसको भी काफ़ी आसानी से मैंने एम पी फोर्टी से फिर उड़ा दिया और इसमें भी मेरे को बुइया मिल चुका है। और इसमें मेरा वन स्टार था और वन स्टार से मैं टू स्टार जाने वाला था, लेकिन थोड़ा सा बच गया। देखो आप, थोड़ा सा ही बच गया। तो नेक्स्ट गेम में इसको हम करेंगे, आ, मतलब नेक्स्ट गेम में ये वाला गेम है, इसमें मेरा टू स्टार लग जाएगा, देखना आप लोग। और यहाँ तक मेरा को किल तो दो ही हो पाया था मतलब अभी तक, और मेरे को छोड़कर अभी तीन बंदे और बच रहे थे, जिनका लोकेशन मेरे को एक का पता था इधर रहा है लेफ्ट साइड में करके। तो इसको फिर मैंने डैमेज करने स्टार्ट कर दिया, लेकिन वो कवर में चला गया था, हवेली के अंदर चला गया था। लेकिन उसको जोन में आना ही था और जोन में मतलब ओपन में आना ही था, तो मैं वेट करने लगा और वो बंदा जैसे ही हवेली से निकला फिर से उसको मैंने फायर करने स्टार्ट कर दिया और यहाँ पर उसको काफ़ी ज़्यादा डैमेज कर दिया था, तो वो बंदा आसानी से वी एस एस से किल हो गया। अब इस टाइम पे दो बंदे लास्ट के बच रहे थे, उनका लोकेशन मेरे को बिल्कुल भी नहीं पता था, तो मैं फिर डायरेक्ट जोन में आ जाना स्टार्ट कर दिया। आप जोन में फर्स्ट जोन में जाओ, लास्ट जोन जब भी बनता है ना, लास्ट के एक दो जोन में फर्स्ट आप जोन में जाओ, उसके बाद ही फाइट लो, तब जाकर आपका बुइया होगा और आप हमेशा एडवांटेज में रहोगे जोन के। अगर जोन में फंसोगे तो फालतू का आपको कोई बंदा भी उड़ा देगा, जैसे कि अभी इस वाले बंदे को मैंने उड़ाया था। अब दो जो दो बंदे बच रहे थे ना, वो मेरे बिल्कुल सामने में था, मतलब स्कैनर में मेरे को दिख रहे थे वो दोनों बंदे। अब यहाँ पर एक बंदा अपने आप को पैक कर लिया था, तो मैं नेट करूँगा सोच के थोड़ा सा आगे गया और यहाँ पर एक नेट जो मैंने कुक करके मारा वो थोड़ा सा बच गया यार, मतलब फेंस के इस पार गिरा, थोड़ा सा और आगे वाल मैंने लगाया रहता ना तो फिर वो बंदा काफ़ी आसानी से किल हो जाए रहता। अभी ये वाला बंदा ओपन में आता है तो इसको मैंने डैमेज करना स्टार्ट कर दिया, इसको काफ़ी ज़्यादा मैंने डैमेज भी कर दिया था। तो यहाँ पर मैं अब थोड़ा और जोन में आ गया क्योंकि वो जोन में मैं उस टाइम पे नहीं था, तो एडवांटेज लेना चाहता था मैं, इसलिए जोन में आ गया पहले ही। अब यहाँ पर देखो इसको मैंने काफ़ी ज़्यादा डैमेज कर दिया था, लेकिन ये बंदा कवर में चला गया और जो वहाँ पर फंसा था ना फैंस के पीछे, वो बंदा एलिमिनेट हो गया। अब ये बंदा ओपन में भाग रहा था, मेरे को इस टाइम पे लग गया था कि इसके पास बिल्कुल भी वाल नहीं है, वाल ख़त्म हो गया है, लेकिन मैंने इसको काफ़ी ज़्यादा वी एस एस का शॉट लगा दिया था, तो फिर ये बंदा किल हो गया था आराम से।
अभी मैं ग्रैंड मास्टर मेरा टू स्टार इस मैच में लगने वाला था, मेरे को पूरा यकीन था लग ही जाएगा करके, क्योंकि थोड़ा सा ही बचा था और मेरा बुइया भी हो गया था और किल भी काफ़ी ज़्यादा था। तो मेरे को इस मैच में तीस प्लस मिले और मेरा टू स्टार भी लग गए, ग्रैंड मास्टर पे लगाए, हीरोइक पे नहीं लगाए। तो अभी मैं ग्रैंड मास्टर में हूँ और आगे भी अभी पुश करने वाला हूँ। तो अगर आप यहाँ तक वीडियो देख रहे हो तो आपको दिल से धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।